2014-2019 में मोदी और शाह ने भी यही कहा कि पक्ष कानेता कॉंग्रिस को नहीं मिलना चाहिए और इस बार वही नणीती रोने महराश में अपना ही है आपको बताई से बीच आपको बता दे कलपना सुरेन का बयान सामने आ रहा है क्या कुछ कह रहेंगे जारकर में प्रचंड जीत के बाद सुना आपको कुछ हमको भी नहीं पता है 50 प्लास है जिस तरह से अभी रुजहान और रिजल्ट अभी जो नतीजे दिख रहे हैं क्या कहना चाहेंगे 50 के लगबर आपने चुछ की है लगबर बहुमत की सरकार बढ़ने जारी जो जंसवाए और जिस तरह कनेक्शन हुआ है क्या कहना चाहेंगे देखे मैं अभी फिलहाल के तौर पर यह कहना चाहूंगे क्योंकि काउंटिंग अभी चल रहे है तो हम लोग जब इतना इंतजार किये हैं तो बस कुछ घंटों का और इंतजार हो जाए और मैं समझती हूँ कि अभी कुछ कहना जादा जल्दबाजी होगी है तो थोड़ा से वेट करें चली कोई वादरी रोजान है अब आप इतने देखे 23 तारीक का इंतजार सब ने किया है और मुझे लगता है कि कुछ घंटों का दो से तीन घंटों का इंतजार और करिये देखे मैं ये कहना चाथी हुँ कि जार्कन की जन्ता ने हमारे बड़े भुजूर्गों ने था हमारे भाई दादा ने हमारी माताओं बहनों ने हमारे युवा साथियों ने विविकास का रास्ता चुना है ...र कही न कही इस बार मैया की जीत हो रही है बस मैं यह कहना चाहिए जबर्दस जीत के साथ वापस यहाँ पर लोट रखी है और जे एमेम के लिए यह बड़ी यहाँ पर लड़ाई थी क्योंकि इस साल सुरेन बरिवार के साथ काफी कुछ घटा इसे बीच आपको बता दे कि हेमन सुरेन जेल गए उसके बाद वो वापस लोटे उसके बाद यहां पर चोगे इंडिया घट बंदन ने यहां पर मिलकर जिस सला की लड़ाई और जिस सब pressing कि बीचे पी को और घटबंदन को दी है वह काफी बड़ीया ञीट है और कल्पना सुरेन यहाँ पर जोगे अगर देखे तो यहां पर दो महीने पहले तक